बच्चों, यहाँ पर हम Basic Mathematics का लेक्चर टू स्टार्ट करते हैं और Basic Mathematics के अंदर हम टॉपिक ट्रिग्नोमेट्री कर रहे थे, तो ट्रिग्नोमेट्री का पार्ट टू हो जाएगा ये। तो लास्ट लेक्चर्स में मैं कुछ एंगल, रेडियन और डिग्री की बात करी थी। डिग्री एंगल को रेडियन में कैसे चेंज करते हैं, साइन, कॉस, टेन, कोसेक, ये trigonometric ratios first quadrant, second quadrant, third quadrant, fourth quadrant में इनका बिहेवियर कैसा होता है, वो सब हमने लास्ट लेक्चर में इसकी बात करी थी। आज हम देखेंगे कि अगर किसी एंगल का हमने ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो निकालना है, like sine, cosec theta, sec theta, tan theta, किसी भी एंगल का अगर निकालना है तो हम कैसे उसको टैकल करेंगे और कैसे उसको आइडेंटिफाई करेंगे, तो इसकी वैल्यू कितनी होगी। जैसे बच्चों मैं पहले इंट्रोड्यूस कर देता हूँ, जैसे एंगल हम थीटा लिख देते हैं और यहाँ पर हम साइन थीटा की वैल्यू रखेंगे, ओके, और यहाँ पर कॉस थीटा की वैल्यू, और बच्चों टेन थीटा और कॉट थीटा। वैसे टेन थीटा ही सफिशिएंट है क्योंकि जो सेक थीटा कोसेक थीटा है और कॉट थीटा है वो वन अपॉन साइन थीटा, यानी कि तो बच्चों जैसे आपने सेक थीटा निकालना है तो सेक थीटा को आप इजीली लिख सकते हो कॉस थीटा। तो एक बार आपके पास कॉस की वैल्यू आ गई तो आप सेक थीटा की भी निकाल सकते हो। लाइक कॉट थीटा की अगर वैल्यू निकालनी है तो हम बहुत ईजिली आप उसको वन अपॉन टेन थीटा लिख सकते हैं, और कोसिकेंट थीटा या कॉस कोसेक थीटा आप बोलते हो वो वन अपॉन साइन थीटा। तो एक बार ही आपके पास साइन की वैल्यू हुई तो कोसेक की आ जाएगी, कॉस की हुई तो सीकेंट थीटा की वैल्यू आ जाएगी, और अगर आपके पास टेन थीटा की वैल्यू है तो वहाँ से आप कॉट थीटा निकाल सकते हैं। तो जैसे बच्चों इसको मैं थीटा को ना रेडियन में लिखता हूँ, तो पहली बात अगर ज़ीरो एंगल होएगा तो साइन की वैल्यू ज़ीरो होती है और कॉस की वैल्यू यहाँ पर हम ये थीटा लिख देते हैं। थीटा अगर ज़ीरो है तो साइन थीटा ज़ीरो का ज़ीरो रहेगा और कॉस थीटा वन हो जाता है और टेन का ज़ीरो रहता है, ठीक है। फिर अगर मैं थर्टी डिग्री यानी कि pi by six, pi by six में बच्चों आपको पता है वन बाई टू होती है और कॉस की value root three by two होती है और टेन की value one by root three होगी, ठीक है। ये सब बच्चों को पता है, लेकिन फिर भी मैं एक बार रिकैप करवा देता हूँ। टेंथ क्लास में आपने ये सब कवर किया है। साइन की value one by root two और कॉस पाई बाई फोर यानी कि फोर्टी फाइव, कॉस की वैल्यू भी वन बाई रूट टू होगा और यहाँ पर दोनों का रेशियो होगा साइन अपॉन कॉस जो टेन है वो वन आ जाएगा। और यहाँ पर फिर सिक्सटी डिग्री यानी कि पाई बाई थ्री लिखते हैं सिक्सटी डिग्री को, अब पाई बाई थ्री की वैल्यू अगर साइन में निकालोगे तो वो रूट थ्री बाई टू आएगी, और कॉस में निकालोगे तो वो वन बाई टू आएगी, और टेन में निकालोगे तो वो रूट थ्री वैल्यू आएगी, ठीक है ना। और फिर पाई बाई टू की वैल्यू निकालते हैं। पाई बाई टू पे आपको पता है साइन वन होता है, पाई बाई टू यानी कि 90 डिग्री, और कॉस की वैल्यू ज़ीरो हो जाती है। और टेन क्या होता है, साइन अपॉन कॉस और वन अपॉन ज़ीरो, मतलब ये टेंस टू इन्फिनिटी करते हैं, वन अपॉन ज़ीरो वैसे तो मैथ्स में not defined होता है, आप इसको not defined भी लिख सकते हो, because ये कैसा टर्म बन जाएगा वन अपॉन ज़ीरो, बट इसका tends to infinity it would be a large number. अगर इसके थोड़ा सा लेफ्ट में देखें तो not defined वाली सिचुएशन। अब बच्चों ये तो सारी चीज़ आपने स्टडी कर रखी है, लेकिन वहीं पर मैं आपको पूछता हूं कि आपने निकालनी है like cos 150 degree, cos 150 degree यानी कि cos 5 pi by six, thirty degree को हम कितना लिखते हैं पाई बाई सिक्स, तो ये 150 डिग्री को 5 पाई बाई सिक्स लिखते हैं। अब इसकी वैल्यू टैकल करने का क्या तरीका होता है, तो बच्चों हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था कि 90 प्लस और 180 माइनस से डील कर सकते हैं। तो इसको दो तरीके से डील कर सकते हैं। एक तो हम इसको लिख सकते हैं कि आप इसको ना अभी डिग्री में देख लो, फिर पाई बाई पाई के फॉर्म में देखेंगे तो कॉस 150 डिग्री को आप लिख सकते हो 90 प्लस 60 डिग्री, 90 प्लस 60 डिग्री, तो कॉस 90 प्लस थीटा का फॉर्म आ गया यहाँ पर। तो आप इसको बहुत इजीली आप कैसे कर सकते हो, साइन 60 डिग्री। अब बच्चों यहाँ पर प्लस आएगा कि माइनस आएगा, आप ये देखो ये सेकंड क्वाड्रेंट में जा रहा है, कॉस का एंगल अगर सेकंड क्वाड्रेंट में तो ये नेगेटिव वैल्यू होती है, तो आप इसलिए इसके आगे साइन लगा दो। अब साइन 60 की वैल्यू आपको पता है, साइन 60 की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, तो ये वैल्यू हो जाएगी minus root three by two, easy. अब इसको आप ऐसे अगर रेडियन में देखना चाहें तो इसको आप ऐसे ले सकते हो, five pi by six is, या तो आप इसको pi by two plus pi by three लिख सकते हैं, तो पाई बाई टू यानी कि 90 डिग्री, ये हो जाएगा minus sine pi by three. अगर आप कंफर्टेबल नहीं है पाई में तो आप सिर्फ डिग्री में देख लें, तो again you will get the same. Second method इसका बच्चों क्या रहेगा, सेकंड मेथड में आप क्या करेंगे इसको, instead of writing 90 plus you will write cos 150 degree को आप लिखोगे 180 माइनस 30 डिग्री, ठीक है बच्चों। अब 180 प्लस माइनस थीटा होता है तो कॉस का कॉस और साइन का साइन रहता है, तो ये बन जाएगा कॉस 30 डिग्री।
अब देखने की बात है ये प्लस कॉस बनेगा या माइनस कॉस। अगेन ये एंगल सेकंड क्वाड्रेंट में है जिसका कॉस नेगेटिव आना चाहिए। एलएचएस अगर नेगेटिव है तो मैंने आपको बताया था कि आरएचएस भी नेगेटिव आएगा। तो आप इसकी वैल्यू लिखेंगे माइनस और कॉस थर्टी की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू। तो again you will get the same value. इस तरीके से आप वैल्यू निकाल सकते हो। जैसे एक और एग्जांपल ले लेता हूं, sine seven pi by six. तो बच्चों इसको आप ना पाई के प्लस माइनस फॉर्म में लिख सकते हो। आप इसको कैसे लिख, लिख सकते हो, आप इसको pi plus pi by six लिख सकते हो। आप ये देखें पाई मतलब सेकंड क्वाड्रेंट खत्म हो जाता है, यहां पर पाई की वैल्यू होती है। Pi plus pi by six यानी कि आप थर्ड क्वाड्रेंट में एंटर करते हो। जैसे ही आप थर्ड क्वाड्रेंट में एंटर करेंगे तो साइन कैसा होता है बच्चों थर्ड क्वाड्रेंट में, एक बार सोचो, मैंने बताया था यहां साइन पॉजिटिव होता है, थर्ड क्वाड्रेंट में आते ही साइन की वैल्यू नेगेटिव हो जाएगी। साइन की वैल्यू जैसे ही नेगेटिव हुई तो हम वो पहले लिखेंगे माइनस और फिर लिखेंगे साइन, और पाई बाई सिक्स का पाई बाई सिक्स रहने देंगे क्योंकि हमने पढ़ा है one eighty plus theta, sine one eighty plus theta is minus sine theta. तो बच्चों यहां पर आप साइन पाई बाई सिक्स की वैल्यू लिख सकते हो माइनस वन बाई टू। तो इस तरह से आपको वैल्यू निकाल सकते हैं। कुछ टेन की वैल्यू देख लेते हैं। Tan five pi by three, मैं ये वैल्यू लिख रहा हूं, ठीक है। अब आप इसको कैसे लिख सकते हो, फाइव पाई बाई थ्री को आप या तो पाई प्लस माइनस कर सकते हो, ठीक है, या फिर आप इसको फैक्टर में कर सकते हो, इसको ऐसे लिख सकते हो pi plus two pi by three, ऐसे देख सकते हो, या फिर आप इसको ऐसे लिख सकते हो tan two pi minus pi by three, आप ऐसे लिख सकते हो, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये वाला फॉर्म आपके लिए ज़्यादा इजी रहेगा। तो उसमें क्या करेंगे, देखो मैंने आपको बताया था 360 प्लस माइनस, टू पाई की वैल्यू यहां पर होती है और टू पाई माइनस करेंगे तो ये फोर्थ क्वाड्रेंट होगा। बच्चों टेन यहां पॉजिटिव होता है, यहां पॉजिटिव होता है, फोर्थ क्वाड्रेंट में नेगेटिव होगा। तो हम देखो टू पाई, पाई और टू पाई जब आते हैं तो टेन का टेन और कॉट का कॉट रहता है। तो यहां पर हम लिख सकते हैं tan two pi minus pi by three यानी कि टेन पाई बाई थ्री आ जाएगा। अब लास्ट क्लास को रिकॉल करें, मैंने आपको कैसे बताया था। तो बच्चों ये वैल्यू लिखने के लिए माइनस आ गया, माइनस क्यों आया बच्चों, फोर्थ क्वाड्रेंट में बात कर रहे हैं हम। तो यहाँ पर ये टेन की value, tan pi by three की वैल्यू आप लिख सकते हो, टेन पाई बाई थ्री यानी कि सिक्सटी डिग्री, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी माइनस रूट थ्री। तो इस तरह आप ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज निकाल सकते हैं।
बच्चों, जो अभी हमने एक्सरसाइज की, यानी कि हमने मेथड डेवलप किए थे कि, कि टेन की वैल्यू या साइन की वैल्यू या कॉस की वैल्यू कैसे निकालते हैं, तो मैंने यहाँ पर एक होमवर्क क्वेश्चन दिया हुआ है, find the values of sine theta, cos theta, tan theta और secant theta if theta is, अगर थीटा की वैल्यू ये गिवन वैल्यूज़ हैं तो उस केस में आप साइन थीटा कॉस थीटा, यानी कि अगर आपका ये थीटा है तो इसके करस्पॉन्डिंग साइन थीटा की वैल्यू कितनी होगी, इसके कॉरस्पॉन्डिंग कॉस थीटा कितना होगा, टेन थीटा कितना होगा और कॉट थीटा कितना होगा। तो आपने इस थीटा के कॉरस्पॉन्डिंग ये चारों वैल्यू निकालनी है। तो इस टाइप से मैंने 10 वैल्यूज़ दे रखी हैं आपको, इन चारों की वैल्यू 10 के कॉरस्पॉन्डिंग निकालनी है, तो टोटल आपके 40 क्वेश्चंस हो जाएंगे। तो ये आपने होमवर्क में करने हैं।